हाई मेरा नम बंदना सरोज है और आज मैं बात करूँगी cut-off timings, mutual fund scheme में invest करने के cut-off timings क्या है साथ में mutual fund की NAV, net asset value क्या होती है या आप के लिए important case है अगर आप एक ऐसी mutual fund scheme चूज करते हैं जिसकी NAV बहुत कम है क्या इसका मतलब आपने सस्ते में mutual fund में invest कर दिया कोई ऐसी mutual fund scheme जिसकी NAV बहुत ज्यादा है तो क्या इसका मतलब आप महेंगी scheme में invest करने जा रहे हैं तो ऐसे सारे डाउट्स जो की mutual fund में invest करने के cut-off timing से जुड़े हैं या फिर mutual fund की net asset value से जुड़े हैं वो सब आपके इसी वीडियो में clear होंगे सबसे पहले समझते हैं NAV of any mutual fund scheme देखें NAV का मतलब है net asset value किसी भी mutual fund scheme की NAV उस mutual fund की market value को दिखाता है NAV net asset value एक ऐसी कीमत है जो आपको देने पड़ती है किसी भी mutual fund scheme में invest करने के लिए और जब आप उस mutual fund scheme को बेचते हैं तो भी उसी NAV net asset value के हिसाब से ही आपको अपने invested पैसे पे return मिलता है अगर मैं एक example लूँ तो access long term equity fund growth की NAV 20 अक्तुबर को 47.78 थी इसका मतलब जो भी इस scheme में 20 अक्तुबर को invest करना चाहते थे उनको access long term equity fund की एक unit खरीदने के लिए 47.78 रुपीज पे करना पड़े अगर किसी mutual fund scheme की NAV net asset value कम है तो इसका मतलब आपको ज्यादा units मिलेंगी अगर किसी mutual fund scheme की NAV बहुत ज्यादा है तो इसका मतलब आपको कम units मिलेंगी उस mutual fund scheme की जानकारी आपको अच्छी लगी तो यहाँ से वीडियो को like जरूर करें यहाँ से आप इस वीडियो को share कर सकते हैं share आपको ऐसी ही important और अच्छी वीडियो चाहिए banking, finance, IRDA, RBI, post office या सरकाई scheme से related तो अभी इस चैनल को subscribe करते subscribe पे click करेंगे यह bell icon घंटी का निशाना आएगा आपने all select करना है ताकि सारी important videos आप तक सबसे पहले बहुत सकें यह आप screen पे देखे किसी भी mutual fund scheme की NAV net asset value निकालने के लिए यह formula यूज किया जाता है daily basis पे यह NAV mutual fund house calculate करता है और जो NAV है किसी भी mutual fund scheme की यह दिखाती है कि उस तिन उस scheme की market में क्या कीमत है जनली लोगों में एक misconception होता है कि जिस mutual fund scheme की NAV net asset value कम है वो mutual fund scheme सस्ती है तो मैं उसमें invest कर सकता हूँ मुझे रटन्स ज्यादा मिलेंगे लेकिन ऐसा नहीं है अगर मैं दो scheme लो जिसकी net asset value में काफी difference है लेकिन portfolio जो है वो same है इसका मतलब same companies के stocks हैं उन दोनों schemes में तो return जो है over a period of time वो भी same रहेंगे जब भी आप किसी mutual fund scheme में invest करते हैं तो सिर्फ NAP पे ना जाएं आपको mutual fund scheme के जो past performance है और even bad time में भी उस mutual fund scheme ने कैसे perform किया है आप उस mutual fund scheme को दूसरे mutual fund scheme से भी compare किजिए और रिटन्स को compare किजिए बेंचमार्क को उस particular mutual fund scheme ने बीट किया है या नहीं किया है वैसे बहुत सारे parameters हैं जो कि आपको देखने चाहिए जब भी आप किसी mutual fund scheme में invest करते हों NAV और रिटर्न के रिलेशन को समझाने के लिए यहां पे तो mutual fund scheme ली है यह large capitalization category की mutual fund scheme है जो net asset value है यह investors के लिए कैसे important है अगर किसी mutual fund scheme की NAV continuously बढ़ रही है या थोड़ा बहुत चेंज आके फिर से उसमें growth आ रही है तो इसका मतलब आपने अच्छी mutual fund scheme को चूज किया है उस particular category में अगर ऐसे कोई आपने mutual fund scheme इन्वेस्ट किया जिसकी NAV गिरती ही जा रही है तो इसका मतलब जो पैसा आपने इन्वेस्ट किया है वो भी कम होता जा रही है और अगर NAV बढ़ती जा रही है तो आपके पैसे में भी growth आती ही जा रही है आपके पास जो आपके mutual fund की statement है उसमें लिखा होता है कि कितनी units आपके पास है उस mutual fund scheme की तो उन units को जब भी आप fund scheme की NAV से multiply करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि तो पैसे मैंने इन्वेस्ट किया था उसकी कीमत अभी इस टाइम कितनी है अब मैं बात करती हूँ mutual fund scheme में इन्वेस्ट करने के या उनको सेल करने के cut off timings के बारे में cut off time एक तरह की time की deadline है कि अगर आपको किसी particular दिन में किसी mutual fund scheme की एक particular NAV चाहिए net asset value चाहिए तो इस time से पहले-पहले आपको इन्वेस्ट कर देना चाहिए तो अगर मैं equity fund की बात करूँ जो की stocks में इन्वेस्ट करते हैं तो अगर equity mutual fund में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आपको दिन में जो working days है Monday to Friday उसमें आपको शाम के तीन बज़े से पहले-पहले इन्वेस्ट कर देना चाहिए अगर आपको उस दिन की किसी भी equity mutual fund scheme की पर्टिकुलर net asset value चाहिए यह जो cut-off timing है यह अगर आप mutual fund खरीजना चाहते हैं तो भी applicable है अगर आप mutual fund scheme से बाहर निकलना चाहते है और उनको बेचना चाहते हैं तो भी applicable है तीन ऐसे time है जहां पर cut-off timing साब के लिए बहुत matter कर सकता है अगर as an investor आप किसी mutual fund scheme में इन्वेस्ट करते हैं जो कि एक particular sector से चूड़ी है या मैं कहूं कि sectoral mutual fund है कोई ऐसा big change है जो कि उस sector में आने वाला है और आपको लग रहा है कि next day से जो NAV है उस mutual fund scheme की वह बहुत कम price पे पिले तो उस दिन की NAV बुक करने के लिए आपको उस cut-off time से पहले invest करना पड़ेगा थर्ड जो है अगर जो index है वह बहुत जादा गिर गया है जैसे कि मैं अगर सिफ Sensex का example लूँ अगर 1000 points किर जाता है तो हर investor यह चाहेगा कि उस दिन मैं stocks में इन्वेस्ट करू या आपनी जो भी mutual fund scheme है जो भी मुझे suit करती है उसमें मैं invest करूँ तो अगर आप liquid या overnight mutual fund के cut-off time से पहले इसमें invest करते हैं तो आपको previous day की NAV दी जाती है एक दिन पहले की ATAV और अगर आप cut-off time के बाद इसमें invest करते हैं तो आपको same day की NAV मिलती है लेकिन liquid और overnight mutual fund के case में fund realization बी जरूरी है अगर आपको previous day की NAV चाहिए तो cut-off time से पहले mutual fund house को जो पैसा आप invest कर रहे हैं वो भी मिल जाना चाहिए इन funds को purchase करने का cut-off time है वो 12.30 PM है और liquid and overnight mutual fund को जो sell करने का cut-off time है वो 1 PM है debt mutual funds, conservative या hybrid funds में invest करने का cut-off time है वो 1 PM है और इन mutual funds को sell करने का cut-off time है वो भी 1 PM है debt या conservative mutual fund के case में अगर आप cut-off time से पहले invest करते हैं तो उसी दिन की NAV मिलती है cut-off time के बाद invest करते हैं तो next day की NAV दी जाती है अगर आप अपनी mutual funds schemes में switching भी करते हैं debt to equity and equity to debt तो उस case में भी यही cut-off time applicable होंगे equity mutual fund में अगर आप invest करना चाहते हैं तो same day की NAV लेने के लिए cut-off time है 3 PM और अगर आप equity mutual fund को sell करना चाहते हैं same day की NAV पे तो भी cut-off time same है 3 PM अगर आप 3 PM के बाद invest करते हो तो आपको next day की NAV मिलती है तो आपको ऐसी ही important वीडियो चाहिए अभी इस चैनल को subscribe करते subscribe पे click करेंगे यह bell icon घंटी का निशान आएगा आपने all select करना है तो यह थी मेरी वीडियो मिलती हूँ next वीडियो में झाले कि झाले काई यह झाले करते हैं थीडियों नहीं थीज करेंगे इसे थाजी वीडियों